Babysee Duniya में आज देखिए, सूडान में संघर्ष के मारे लोगों का पलायन। सूडान में लड़ाई से जान बचाकर भाग रहे लोग घर और रिश्तेदारों को छोड़कर जा रहे हैं पड़ोसी देश। कहां मिल रही है मुसीबत के मारे लोगों को शरण? स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूं Sarika सिंह। सूडान के गृह युद्ध का देश के भीतर और बाहर क्या हो रहा है असर, किन देशों की है इस युद्ध पर नजर, करेंगे कवर स्टोरी में चर्चा। लेकिन पहले हेडलाइंस। छत्तीसगढ़ के दांतेवाड़ा में नक्सली हमला, सुरक्षा बल के 10 जवानों और एक ड्राइवर की मौत। अधिकारियों के मुताबिक हमले में माओवादियों का हाथ, एक साल तक इलाके में शांति के बाद हुआ ये बड़ा हमला। भारतीय कुश्ती महासंघ के प्रमुख और अन्य प्रशिक्षकों के खिलाफ देश के बड़े कुश्ती पहलवानों का धरना प्रदर्शन जारी। आज दिल्ली में निकाला कैंडल मार्च। कई महिला पहलवानों ने कुश्ती संघ प्रमुख ब्रजभूषण सिंह पर लगाया है यौन उत्पीड़न का आरोप। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने की यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की से फोन पर बात। शी जिनपिंग ने कहा, यूक्रेन में शांति की हिमायत करता है चीन। जानकारों के मुताबिक रूस की वजह से पश्चिमी देशों के बाजार को खोना नहीं चाहते शी. अमेरिकी अधिकारियों के मुताबिक taliban ने एक टॉप आईएस कमांडर को मारा। 2021 में काबुल एयरपोर्ट में हुए हमले के पीछे इस कमांडर का था हाथ। फिलहाल नाम नहीं किया गया सार्वजनिक। सिंगापुर में एक शख्स को दी गई फांसी। सैंतालीस साल के तंगराजू सुपैया पर एक किलो गांजे की तस्करी का था आरोप। यूएन समेत सामाजिक कार्यकर्ताओं ने किया था विरोध। सिंगापुर में है ड्रग्स के खिलाफ दुनिया में सबसे कड़ा कानून। एक और भारतीय कफ सिरप को लेकर डब्ल्यूएचओ ने जारी किया अलर्ट। पंजाब की क्यूपी फार्म केम लिमिटेड के बनाए कफ सिरप में मिले ऐसे कंपाउंड जिनकी वजह से जा सकती है जान। इससे पहले गाम्बिया और उज्बेकिस्तान में बच्चों की मौत के मामले में भी भारत में बने कफ सिरप को ठहराया गया था जिम्मेदार। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। ना सीज फायर काम आ रहा है, ना ही दूसरे देशों की पहल का कोई नतीजा दिख रहा है। सूडान में 11 दिनों से संघर्ष जारी है, अफरा तफरी मची है। भूख प्यास से बेहाल लोग जान बचाने के लिए देश छोड़कर भाग रहे हैं और दुनिया के तमाम देश कुछ नहीं कर पा रहे। क्या इस मुश्किल का कोई हल निकलेगा? चर्चा कवर स्टोरी में। संयुक्त राष्ट्र का कहना है कि सीज फायर जारी रखने के लिए वो सूडान की सेना और उनसे लड़ रही पैरामिलिट्री फोर्स के जनरल्स के संपर्क में है। कल रात को राजधानी खार्तूम के उत्तरी इलाके और ओमडुरमैन शहर में फायरिंग की खबर आई। वहीं खार्तूम में वॉर क्राइम के आरोपी कई पूर्व अधिकारियों को जेल से भागने की खबर भी आई। हजारों लोग देश छोड़कर भागने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका एक रास्ता उत्तर की ओर मिस्र को जाता है और दक्षिणी मिस्र के अबू सिम्बल पहुंचने के लिए खार्तूम से सड़क के रास्ते कम से कम दो दिन लगते हैं। बीबीसी संवाददाता टॉम बेटमैन वहीं पर मौजूद हैं।
अब तक हजारों लोग इस क्रॉसिंग को पार करके मिस्र के रेगिस्तानी सीमावर्ती क्षेत्रों में जा चुके हैं। शरण के लिए पहला दरवाज़ा। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि इसे पार करना होगा। कमाल ग्लासगो में दिल के सर्जन हैं। उनका पूरा परिवार ब्रिटेन का नागरिक है। दो दिन पहले वो खार्तूम से भागे। वो कहते हैं कि ये उनकी ज़िंदगी का सबसे बुरा सफ़र था।
The bombing.
बमबारी बहुत तेज और जोरदार थी। लोग जहां भी थे उन्हें वहां से भागना पड़ा। मेरी बेटी रो रही थी।
They are, and, and my daughter was crying.
वो अब काहिरा के लिए निकले हैं और फिर स्कॉटलैंड जाएंगे। वो बहुत राहत महसूस कर रहे हैं, लेकिन पीछे छूट गए लोगों के लिए डरे हुए हैं।
No water for nine days.
नौ दिनों तक पानी नहीं था। क्या आप सोच सकते हैं? हम गलियों में छिप छिप कर उस जगह जाते थे जहां गंदा पानी होता था। उस पानी को घर लाकर खाने पीने और बाकी कामों में इस्तेमाल करते थे।
Drinking or whatever.
ये इस क्षेत्र के सबसे नए शरणार्थी हैं, जिन्हें प्रतिद्वंद्वी जनरलों की खतरनाक लड़ाई में फंसने के बाद एक मुश्किल चुनाव करना पड़ा। जान बचाने के लिए भागना पड़ा। लेकिन वो अपने साथ ज़्यादा कुछ नहीं ला पाए। भविष्य पीछे छूट गया, परिवार बिछड़ गए।
Well, these are
सुरक्षा की ओर ये उनके पहले कदम हैं और यहाँ तक पहुँचने के लिए उन्हें रेगिस्तान में 600 मील का सफ़र तय करना पड़ा। लेकिन कई हज़ार लोग अब भी रास्ते में हैं जो इस क्रॉसिंग तक नहीं पहुंचे हैं। ये कतार का अगला हिस्सा है।
this is the front of the queue.
कमाल की बेटी इनास ग्रुप के उन लोगों में से एक हैं जो आखिर में पहुंचे। वो अपने साथ सिर्फ एक दस्तावेज लेकर आई हैं जो घर पहुंचने के लिए ज़रूरी है, लेकिन खार्तूम में इसकी ज़्यादा अहमियत नहीं थी।
हम घर में फंसे हुए थे और जानते थे कि अगली सुबह बम हमारे इलाके में गिरने वाले हैं। हमें निकलना था। मुझे पहले उम्मीद थी कि ब्रिटेन से हमें कोई बचाने आ रहा है और मैं शांत रहने की कोशिश कर रही थी। लेकिन कुछ वक्त बाद आप उम्मीद छोड़ देते हैं। आपको एहसास होता है कि कोई आपको बचा सकता है तो वो सिर्फ खुद आप हैं।
और उनके भाई ग्लासगो पहुंचने की कोशिश में हैं ताकि काम पर लौट सकें। उन्होंने जो देखा उस पर भरोसा नहीं कर पा रहे।
And um,
जब मैं छोटा था तब से ही मेरा परिवार यहीं आता रहा है। सूडान के लोग अच्छे हैं, वो सिर्फ एक दूसरे की मदद करना चाहते हैं।
एक अनिश्चित युद्ध विराम के बीच कई लोग ऐसे ही निकल रहे हैं, एक ऐसी आंधी की तरफ जिससे वो अनजान हैं।
और भागने वालों में अहमद हारून नाम का ये शख्स भी शामिल है, जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में नरसंहार और मानवता के खिलाफ अपराध जैसे आरोपों में वांटेड है। अब तक इस संघर्ष में कम से कम चार सौ उनसठ लोग मारे गए हैं, पर आशंका जताई जा रही है कि मृतकों की वास्तविक संख्या इससे भी ज्यादा हो सकती है। और सूडान में संयुक्त राष्ट्र के विशेष दूत वॉल्कर परथेस ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में पूरे मामले पर यह कहा,
Both leaders have not been able to fully commit to a complete ceasefire or implement one.
दोनों पक्षों के नेता पूरी तरह से सीज फायर लागू करने के लिए तैयार नहीं हुए हैं। इसीलिए दोनों जनरल प्रमुख संस्थानों पर कब्जे को लेकर एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं।
Continue trading accusations and issuing of control.
ये स्पष्ट संकेत है कि दोनों में से कोई गंभीरता से बातचीत के लिए तैयार नहीं है, जिसका मतलब ये है कि वो समझते हैं कि एक दूसरे को सैन्य युद्ध के जरिए हराया जा सकता है। हालाँकि ये गलत आकलन है।
कई देशों ने सूडान में दोनों पक्षों के बीच मध्यस्थता करने का प्रस्ताव दिया है। सूडान के उत्तर में है मिस्र। इथियोपिया नील नदी पर है एक, एक डैम बना रहा है वहां पर, जिसे लेकर मिस्र चिंतित है। उसे डर है कि इस डैम के बनने से मिस्र में पानी की आपूर्ति प्रभावित होगी। मिस्र सूडान को अपना सहयोगी मानता है, इसलिए इस डैम के मुद्दे पर वो उसका साथ चाहता है। मिस्र के राष्ट्रपति फतेह अल सीसी पहले से ही सूडान के आरएसएफ के जनरल मोहम्मद हमदान दगालो का समर्थन कर रहे हैं और उनकी मदद के लिए उन्होंने फाइटर जेट्स भी भेजे हैं। इधर सऊदी अरब और यूएई ने साल 2019 से सूडान में अरबों डॉलर का निवेश किया हुआ है। उन्होंने जमीन और कृषि के क्षेत्र में निवेश किया हुआ है। रूस का भी सूडान में हित है। वो यहाँ अफ्रीका का अपना पहला नेवल बेस बनाना चाहता है। पहले वहां की सैन्य सरकार से इसे लेकर सहमति बन गई थी, लेकिन ताज़ा संकट के बाद इस डील के भविष्य को लेकर भी अब सवाल है। आरोप ये भी लगते हैं कि रूस समर्थित वैगनर ग्रुप का भी सूडान में सैन्य और व्यापारिक हित है। इस ग्रुप ने यहां पर मध्यस्थता का ऑफर भी दिया है और अमेरिका और उसके सहयोगी देशों की भी इस पर नजर है, जो चाहते हैं कि सूडान पर रूस का प्रभाव कम हो। और सूडान की सीमा सात अफ्रीकी देशों से जुड़ी हुई है, जिसका मतलब है कि सूडान में अगर कुछ भी हो रहा है तो इसका असर इस पूरे क्षेत्र पर हो सकता है। और संयुक्त राष्ट्र की रिफ्यूजी एजेंसी ने आशंका जताई है कि हजारों लोग इस संघर्ष की वजह से आने वाले वक्त में देश छोड़कर जाने की कोशिश कर सकते हैं। हजारों विदेशी नागरिक पहले से ही सूडान छोड़ चुके हैं। फ्रांस की सेना द्वारा निकाले गए करीब ढाई सौ लोग वापस अपने देश पहुंच गए हैं। जिबूती से रवाना होने से पहले हमने इनमें से कुछ लोगों से बात की।
It feels very relieving. Um, I'm just so glad for this opportunity that not everyone has, and I recognize how privileged we are.
When the fighting started, we were in a swimming pool in a hotel. And that's the reason why we don't have anything with us, because then we got stuck in the hotel and we couldn't get out.
I think the hardest part was to, to keep the children's mood in a good mood. And as long as we didn't show them fear, it would not be reflected on them.
Our heart with our people there, and I hope they find a solution and this will end soon and we return back to our country.
इस बीच राहत सामग्री का इंतजार कर रहे आम सूडानी नागरिकों ने आरोप लगाया है कि पूरे देश में अराजकता के हालात हैं और राहत सामग्री तक को लूट लिया जा रहा है। तालिबान ने अफगानिस्तान में इस्लामिक स्टेट के एक अहम कमांडर को मार दिया है। अमेरिकी अधिकारियों ने बीबीसी के अमेरिकी न्यूज़ पार्टनर सीबीएस को ये जानकारी दी है। बताया जा रहा है कि काबुल एयरपोर्ट में साल 2021 में जो आत्मघाती हमला हुआ था, उसमें इस आईएस कमांडर का हाथ था। उस हमले में 170 अफगान नागरिक और 13 अमेरिकी सैनिकों की मौत हुई थी। तालिबान के सत्ता में आने के बाद बड़ी संख्या में लोग अफगानिस्तान छोड़कर जाने की कोशिश कर रहे थे और एयरपोर्ट पर भारी भीड़ थी, तब यह हादसा हुआ था। मारे गए आईएस कमांडर के नाम का पता नहीं चल पाया है और अब तक तालिबान ने भी इस खबर की पुष्टि नहीं की है। अमेरिकी प्रशासन ने कहा है कि वो किसी भी सूरत में तालिबान के साथ सहयोग नहीं कर रहा है, लेकिन आईएस कमांडर का मारा जाना एक अहम खबर है। अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार सैट जोन्स ने इस बारे में ये कहा।
जहां तक काउंटर टेररिज्म की बात की जाए तो तालिबानी गृह मंत्री सिराजुद्दीन हक्कानी के अलकायदा और दूसरे आतंकवादी संगठनों से बेहद नज़दीकी संबंध हैं। मुझे लगता है कि काउंटर टेररिज्म के मुद्दे पर तालिबान के साथ इंटेलिजेंस शेयर करते वक्त अमेरिका को बेहद सावधान रहना चाहिए।
और खबर यूक्रेन से। फ्रंटलाइन पर हो रही जंग से निपटने के लिए यूक्रेन अपने ड्रोन के घरेलू उत्पादन में तेजी ला रहा है। अपने कैंपेन ड्रोन आर्मी के तहत मिले दान से यूक्रेन ने अब तक 3,300 ड्रोन खरीदे हैं। सैकड़ों लोग, लोग लोगों ने सीधे सीधे डाक से ड्रोन भी भेजे हैं। बीबीसी संवाददाता जो टाइडी की रिपोर्ट।
कीव के बाहरी इलाकों में ड्रोन पायलटों के एक नए ग्रुप को फ्रंट लाइन के लिए ट्रेन किया जा रहा है। सुरक्षा कारणों से हम लोकेशन जाहिर नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ इंस्ट्रक्टर स्लावा इन नए भर्ती किए गए पायलटों को सिखा रहे हैं कि कैसे ड्रोन का इस्तेमाल कर दुश्मन सैनिकों की पहचान की जाए और उन पर हमले में सेना की मदद की जाए। ओलेका की ट्रेनिंग लगभग खत्म हो गई है।
І десь через
अगले पाँच से दस दिनों में मुझे किसी अलग ब्रिगेड में भेज दिया जाएगा, नाइन्टी थर्ड ब्रिगेड में। वो सैनिका में है और मुझे उम्मीद है कि सैनिका में जाते ही मैं जल्द से जल्द फ्रंट लाइन पर जा सकूंगी।
чим швидше.
बखमूत में उनके नए ब्रिगेड का ये काम है। सेना की मदद के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला ड्रोन डीजेआई मैविक है। दूसरे ड्रोन से सस्ता है ये ड्रोन। लोग अपने शौक पूरा करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसने दोनों पक्षों की ओर से युद्ध में बड़ी भूमिका निभाई है। इतना ही नहीं, इसके चीनी निर्माताओं ने पिछले साल इसे रूस और यूक्रेन को बेचने पर रोक लगा दी थी। ड्रोन की मांग इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि यूक्रेन ने आयात कानून में ढील देते हुए खुद ही अपना ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोल लिया है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ड्रोन बनाए जा सकें।
साथ ही एक डिज़ाइन प्रतियोगिता भी शुरू की गई, जिसकी फंडिंग एक पब्लिक कैंपेन से की गई।
Things are not like
स्टार वार के अभिनेता मार्क हैमिल जैसी मशहूर हस्तियों के समर्थन से आर्मी ऑफ ड्रोन्स अभियान ने पिछले साल करीब 10 करोड़ 80 लाख डॉलर जुटा लिए हैं। अब तक साढ़े तीन हज़ार ड्रोन लिए गए हैं, जिनमें से अकेले 400 हॉबी ड्रोन सीधे पोस्ट के जरिए भेजे गए। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ विदेशी नागरिकों से ड्रोन के लिए दान की अपील की गई है, बल्कि कई सर्विस स्टेशंस और दुकानों में भी फंड रेजिंग का काम चल रहा है।
Всім привіт! За 9
हाल तक उप प्रधानमंत्री रहे मिखाइलो फेडोरोव अब डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन मंत्री हैं।
Це один із дронів.
अपने सरकारी दफ्तर में उन्होंने मुझे नए किस्म के कैमाकाजी ड्रोन का सीक्रेट डिज़ाइन दिखाया। फेडोरोव के मुताबिक ये अभियान फ्रंट लाइन पर हमले और यूक्रेन के सैनिकों की जान बचाने के लिए है। लेकिन मंत्री ने रूस और वापस यूक्रेन तक उड़ान भरने में सक्षम नए ड्रोन के बारे में सोशल मीडिया पर कई दावे किए हैं। उनका दावा है कि इसे मॉस्को के पास मार गिराया गया था।
You're asking people
आप यूक्रेन की रक्षा के लिए दुनिया भर के लोगों से अपने ड्रोन, ड्रोन के लिए पैसा दान देने के लिए कह रहे हैं, लेकिन रूस पर हमले के बारे में आप क्या कहेंगे?
offensive attacks over the border,
मुझे लगता है कि इस बारे में सेना से बात करना बेहतर है। हमारा काम ये सुनिश्चित करना है कि सेना के पास हमें जीत दिलाने के लिए संसाधन और उपकरण हों।
but as a leader,
लेकिन देश के नेता के तौर पर क्या आपको लगता है कि सीमा पार ड्रोन भेजना सही है?
drones going over the border.
रूस ने हम पर आक्रमण किया, बड़ी संख्या में हमारे लोगों और सैनिकों को मारा। हमें रूस को रोकने की ज़रूरत है।
हालांकि यूक्रेन का रक्षा मंत्रालय ये स्पष्ट करने से इनकार कर रहा है कि उनका ड्रोन सीमा पार रूस के क्षेत्र में इस्तेमाल किया जा रहा है या नहीं। इस बीच डोनेशन का आना जारी है और आसमान में और ज़्यादा ड्रोन नजर आ रहे हैं।
प्लेन उड़ाना बच्चों का खेल नहीं है, लेकिन कुछ बच्चे खेल खेल में प्लेन से जुड़ी ज़रूरी बातें ज़रूर समझ रहे हैं। इंग्लैंड में एक फ्लाइंग क्लासरूम चलाया जा रहा है ताकि कम उम्र से ही बच्चों में एविएशन सेक्टर को लेकर दिलचस्पी बढ़ सके। दरअसल कोविड महामारी के दौरान एविएशन इंडस्ट्री को सबसे ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा था। ये फ्लाइंग क्लास एक कोशिश है उस गैप को भरने की। देखिए बीबीसी संवाददाता मार्क एशडाउन की रिपोर्ट।
I'm a mechanical engineer. I'm the aircraft designer. I'm a data analyst. I'm a pilot.
Aerospace की दुनिया में नौकरी के इतने स्कोप के बारे में सुनकर आप चौंक सकते हैं। ये ब्रिटेन के बोर्नमाउथ के एक स्कूल के छात्र हैं जो पास के एक एयरपोर्ट पर एरोस्पेस में करियर ऑप्शन के बारे में जानने आए हैं। ये किसी आम विमान जैसा लग सकता है, पर बच्चों को सिखाने के लिए इसे खास तौर पर फ्लाइंग क्लासरूम जैसा डिजाइन किया गया है। एक ऐसा उद्योग जहां युवाओं की कमी है और जहां एक तिहाई कंपनियां पहले से ही कर्मचारियों की कमी से जूझ रही है। वहां अगली पीढ़ी के ऐसे लोगों की तलाश जारी है जो फ्यूचर एयरक्राफ्ट डिजाइन करे, उनका निर्माण करे और उन्हें उड़ाएं भी।
आखिरकार ये इस बारे में है कि हम युवाओं को कैसे प्रेरित करते हैं एक ऐसा पेशा चुनने के लिए जहां फिलहाल बहुत बड़ा स्किल गैप है। जितनी जल्दी बच्चे ये जान लें उतना अच्छा। इसलिए हम युवाओं को सिखा रहे हैं।
ये फ्लाइंग क्लासरूम बेडफोर्ड शहर के क्रैनफील्ड यूनिवर्सिटी का नेशनल फ्लाइंग लैबोरेटरी सेंटर का हिस्सा बन गया है। आमतौर पर इसका इस्तेमाल कॉलेज के छात्र अपने कोर्सेज के लिए करते हैं, लेकिन अब ये छोटे बच्चों को भी सिखाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है।
ये पहली बार है जब हम इस विमान को दूर लेकर आए हैं ताकि हम यंग लर्नर्स को इंस्पायर कर सके। उम्मीद करते हैं कि हम उन्हें इंजीनियर बनाने के लिए इंस्पायर कर पाएंगे।
कॉकपिट बहुत दिलचस्प था। वहाँ बहुत सारे बटन और लीवर थे।
शायद मैं एक केबिन क्रू या पायलट बनूं। शायद एक पायलट ही।
एक अनुमान के मुताबिक कोविड महामारी के दौरान एयरलाइंस इंडस्ट्री में करीब 23 लाख नौकरियां चली गईं, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि हालात बेहतर हो रहे हैं। ये कोशिश है कि और स्कूलों को इस फ्लाइंग स्कूल से जोड़ा जाए ताकि एविएशन सेक्टर में युवा करियर की और संभावनाएं तलाश सकें।
और आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं एट बीबीसी Sarika पर। BBC Duniya में फिलहाल इतना ही।